ये सिंघानिया के बच्चे अच्छे तो होंगे नहीं।
तुझे कैसे पता?
इतनी देर से एक बॉल को खड्डे में तो डाल नहीं पा रहा ये।
तुम्हें क्या आसान लगता है?
ये तो सीरियस हो गया।
ये है क्लब, ये है बॉल, वो है होल। तूने ये कैसे किया?
पता लगते ही बताता हूँ।
Hey guys, welcome to Defence Spectrum. तो गाइस, AFCAT के एग्ज़ाम के अंदर आपके sports terminology के हर बार कम से कम एक से दो क्वेश्चंस पक्का आते हैं, ठीक है। तो आप इस वीडियो को कंप्लीट देखें और अपना एक दो नंबर फिक्स कर लें, है ना। और अच्छे से मैंने इसके अंदर सब कुछ अच्छे से पढ़ाया है। इस वीडियो को बनाने में मेरे को दो से तीन दिन लग गए हैं। तो गाइस प्लीज़ इसमें थोड़ा लाइक करें, ठीक है ना। इस वीडियो को एक बार लाइक जरूर बनता है, इस वीडियो पे अभी कर दें। आपका एक सेकंड लगेगा लाइक करने में, बट मेरे, मेरे को बहुत टाइम लगा इस वीडियो को बनाने में गाइस, ठीक है ना, क्योंकि मैंने एक एक चीज़ आपको समझाने की कोशिश करी है। देखो मैं कैसे पढ़ाऊंगा इसके अंदर वो पहले बताता हूँ। जैसे गोल्फ है तो पहले इसके कॉन्सेप्ट लेंगे। कॉन्सेप्ट मतलब जो इसके गेमिंग के रूल्स हैं, एकदम आपने कभी खेला नहीं होगा लेकिन आपको स्क्रीन के ऊपर ऐसा खिलवा दूंगा ना कि मज़ा आ जाएगा, ठीक है। चलो ये देखो, सबसे पहले गोल्फ में, गोल्फ में जहाँ से वो बंदा शॉट मारता है, जैसे ये प्लेयर है, आपको थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ। देखो जहाँ से ये प्लेयर है ये शॉट मार रहा है, ठीक है। तो जो ये शॉट मारता है, यहाँ पे इसकी बॉल रखी है, तो समझो एक बॉल है यहाँ पे, ठीक है। तो ये जो एरिया होता है ना जहाँ पे खड़ा होता है, इसको बोलते हैं टी बॉक्स। क्या बोलते हैं इसको? टी बॉक्स या टीइंग ग्राउंड, ठीक है। तो ऐसे ग्राउंड बहुत सारे जगह होते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं कि पूरे ग्राउंड के अंदर एक ही होगा, ठीक है। काफ़ी सारी जगह हो सकते हैं, ये एक यहाँ पे हो सकता है, एक यहाँ पे हो सकता है। तो जहाँ से इसको एंगल सही लगता है ये अपने हिसाब से वो टी बॉक्स चूज़ कर सकता है। वो प्लेयर के ऊपर डिपेंड करता है कि वो कौन सा टी बॉक्स सेलेक्ट करता है। टी बॉक्स वन टू थ्री फोर कई सारे होते हैं, ठीक है ना। डिस्टेंस सबकी सेम होती है जहाँ पे एक छेद होता है। देखो गोल्फ के अंदर कुछ नहीं है, एक बंदा मारेगा, एक एंड में एक छेद, छेद होगा, उसके अंदर डायरेक्ट बॉल डालनी होती है। अब कई सारे इसमें रूल्स हैं, ठीक है। देखो इसे मैं मिटा देता हूँ, अच्छे से हम पढ़ेंगे इसको, आपको फिर कभी भी कंफ्यूजन नहीं होगा। गोल्फ के अंदर आपकी एक, एक इमेज बन जाएगी, ठीक है। देखो एक वर्ड होता है पार, पी ए आर, क्या होता है? पी ए आर, पार। देखो पार का मतलब होता है, एक पार ना एक स्टैंडर्ड वैल्यू है। स्टैंडर्ड वैल्यू मतलब देखो इसको हिंदी में बोलें तो लिखेंगे बार, बी बार, ठीक है, बार वाला बार, मतलब कितनी बार में, पाँच बार, तीन बार, दो बार। मतलब ये बंदा, ये जो ये प्लेयर है, ये एक शो-, एक बॉल को कितने शॉट के अंदर इस वाले गोले के अंदर या छेद के अंदर पुट कर सकता है। लाइक एग्जाम्पल अगर पाँच बार है तो इसको मैक्सिमम पाँच चांस मिलेंगे। एक, जैसे वो यहाँ पे आ गया, फिर वो यहाँ से मारेगा दो, फिर तीन, फिर चार, फिर हो गया पाँच। तो इस तरीके से वो मार सकता है। तो पाँच बार, और हिंदी इंग्लिश में क्या बोलते हैं इसे? पार, पी ए आर, पार, ठीक है। ये पार वर्ड है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, ठीक है। देखो अब आपको पार तो समझ में आ गया कि पार क्या चीज़ है, ठीक है, पी ए आर पार पाँच। अगर, अगर मैंने आपसे ये बोल दिया कि गाइस कोई एकदम बहुत ही अच्छा प्लेयर है, है ना, तो उस प्लेयर ने क्या करा, वो डायरेक्ट यहाँ से उसने बॉल मारी और डायरेक्ट छेद में चली गई, डायरेक्ट, है ना, एक ही बार में, वन शॉट में, एक ही शॉट में कितनी बार इसमें चली गई छेद में, तो उसको क्या बोलेंगे, ace, A C E ace, क्या बोलते हैं उस वाले वर्ड को, एस, ठीक है। ये भी आपको याद होना चाहिए। तो अब जो सेकंड वर्ड हमने पढ़ा वो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एस।
पार पढ़ लिया, एस पढ़ लिया, ठीक है। उसके बाद अब आता है आपका नेक्स्ट। नेक्स्ट क्या है, देखो एक बार नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं, पहले यहाँ पे आ जाओ। देखो अब दो चीज़ होती हैं, पाँच आपके पास कितनी टोटल टाइम, वो कितने हैं, कितनी बार आप मार सकते हो शॉट को, पाँच बार, है ना। लेकिन कई बार ऐसा हो, होता है कि आप उससे कम शॉट में कवर अप कर देते हो, है ना, उसको बॉल को आप होल के अंदर जो पुट करना है वो आप कम शॉट में, लगभग लगभग एक शॉट में, दो में, तीन में, चार में अगर ये कर देते हो तो इनके नाम अलग है, और अगर छः सात आठ में मतलब इसके ऊपर जाते हो तो इनके नाम अलग है, ठीक है। देखो जो इसके पाँच से, जो पाँच से पहले पहले इनको क्या बोलते हैं, अंडर, क्या बोलते हैं इसको, अंडर। जो पाँच के बाद वाले इसको क्या बोलते हैं, ओवर, ठीक है। एक हो गया अंडर हो गया, एक हो गया आपका ओवर। ये दोनों चीज़ आपको समझ में आनी चाहिए, ठीक है। आ गई, चलो बैक स्लाइड पे चलते हैं। देखो अब क्या हुआ, एक बंदे ने तो एक ही बार में मार दिया, उसको क्या बोलते थे, एसी वाला कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब जो नेक्स्ट बता रहा हूँ वो थोड़ा ध्यान से देखना। अब क्या हुआ, इसने दो बार में मार दिया, दो बार में, एक बार यहाँ, एक, एक शॉट में यहाँ पे आया और दूसरे शॉट में अंदर, इसको क्या बोलेंगे, तो गाइस इसको बोलते हैं डबल ईगल, डबल ईगल, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, डबल ईगल। देखो यहाँ पे मैंने नोट डाउन भी करवा रखा है। अगर आपने एक शॉट में मार दिया तो उसको क्या बोलते हैं, एस, आ गया। दो में मार दिया क्या बोलेंगे, डबल ईगल। तीन में मार दिया क्या बोलेंगे, ईगल। चार में मार दिया तो क्या बोलेंगे, बर्डी, ठीक है। देखो अब ये कैसे याद रहेगा, देखो वो भी आपको एक ट्रिक से याद करवा देता हूँ, टेंशन की बात नहीं है। देखो यहाँ पे आ जाओ। <clears throat> देखो अगर आपने एक छोटा मतलब एक शॉट अपना बचा लिया तो एक शॉट किसने बचा लिया, एक छोटी सी बर्ड है, है ना, ये बर्ड है, बर्ड, ठीक है। इस तरीके से याद कर सकते हो, जो एक शॉट बचा लिया तो बर्ड हो गई। लेकिन आपने एक और शॉट बचा लिया, दो शॉट बचा लिया, क्योंकि यहाँ पे तीन शॉट में आपने कवर कर दिया ना, तो माइनस टू हो रहा है ना, टू शॉट आपके बच गए हैं, है ना, तो ईगल है, तो ईगल है, ठीक है। अगर आपने अपने दो एक और शॉट बचा लिया तो डबल ईगल है, मतलब और भी अच्छा, ईगल, ईगल से भी और भी अच्छा डबल ईगल, डबल ईगल से और भी अच्छा एस, एस तो मैंने बता दिया डायरेक्ट शॉट मारना। तो ये आपको सारे के सारे मेरे ख्याल से याद हो गए होंगे, इससे ज़्यादा इसमें कुछ रूल्स और रेगुलेशंस नहीं है, ठीक है। अब आता है नीचे वाला, देखो अब आता है ओवर वाला सीन। जब ओवर ओवर हो जाता है ना, अब पांच चांस मिले थे आपको मारने के लिए। अब हुआ क्या, आपको पांच ना मार के पहली वाली चली गई यहाँ पे एक, ठीक है, ये हो गई दो, ये हो गई तीन, ये हो गई चार और ये हो गई पाँच, फिर हो गई छः। तो आपको लगभग छः चांस लग गए, है ना। तो इसको बोलते हैं बोगी, क्या बोलते हैं इसको, बोगी, ठीक है, लिख देता हूँ मैं बोगी, क्या बोलते हैं इसको, बोगी। लेकिन अगर इससे ज़्यादा लगे, पाँच से अगर एक ज़्यादा लगा तो बोगी, अगर पाँच से दो ज़्यादा लगा तो डबल बोगी, पाँच से तीन ज़्यादा लगा तो ट्रिपल बोगी, है ना, आसान है ना, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आपको ये सारे के सारे टर्म्स याद भी हो गए होंगे, समझ में भी आ गए होंगे। अब ज़्यादा रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको, है ना, क्योंकि आपको एक ही बार में सारे के सारे टर्म्स याद हो गए हैं। चलो देखो अब यहाँ पे आ जाते हैं। ये जो टर्म्स है मैंने जानबूझ के नहीं बताया स्टार्टिंग में, चाहे तो मैं बता सकता था आपको। देखो कुछ नहीं होता, अगर समझो कोई ये बंदा है, ये एक ही बार में यहाँ मारना चाहता है, तो इसके बीच में ना ट्रैप्स आते हैं, इसको ट्रैप्स बोलते हैं। एक होता है वाटर हैजार्ड, एक होता है सैंड ट्रैप, इसको क्या बोलते हैं, बंकर्स बोलते हैं। तो कुछ नहीं है, अगर समझो इसने यहाँ पे शॉट मारा और ये यहाँ पे आके फंस गई, क्या हो गई यहाँ पे, ट्रैप हो गई, क्योंकि सैंड के अंदर तो बॉल आगे टप्पा नहीं खाई खाएगी ना, एक ही बार यहाँ पे आके ट्रैप हो जाएगी, तो इसको बोलते हैं सैंड ट्रैप।
तो गाइस ऐसा तो है नहीं कि यहाँ पे अगर आके बॉल फंस गई आपकी, तो ऐसा तो है नहीं कि यहाँ से वो बॉल निकलेगी नहीं। तो यहाँ पे आपको एक शॉट याद करना पड़ेगा, जो मैं यहाँ मैंने लिखा नहीं है, वो मैं लिखवा रहा हूँ अभी आपको, ठीक है। देखो अगर यहाँ पे आपकी बॉल फंस गई तो इसके लिए एक अलग से शॉट होता है, ठीक है। इसको बोलते हैं हम एक्सप्लोजन शॉट। क्या बोलते हैं इसको? एक्सप्लोजन शॉट। तो आपको एक्सप्लोजन शॉट मारना पड़ेगा। एक्सप्लोजन का मतलब समझ में आ रहा है ना, जोर से मारना पड़ेगा, बहुत जोर से, तभी तो यहाँ से बॉल निकलेगी सैंड से, है ना। तो उसको क्या बोलते हैं? एक्सप्लोजन शॉट। तो जो सैंड ट्रैप में बॉल फंसती है उससे बचने के लिए एक्सप्लोजन शॉट मारा जाता है, ठीक है। अब देखो नीचे आ गया वाटर वाला। अगर वाटर में, पानी में बॉल चली गई तो it is next to impossible, और वो बंदा गेम को हार जाता है, है ना, क्योंकि ये पानी से तो बॉल निकाल नहीं सकते शॉट मार के, ठीक है। अब देखो ये आपके सारे के सारे अभी जो इसके अंदर कुछ कुछ बच गए हैं, ठीक है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। देखो गाइस अब तीन टाइप के शॉट होते हैं। समझो यहाँ से इसने एक शॉट मारा, हम यहाँ पे आ गए, ठीक है। तो जो इसने पहला शॉट मारते हैं ना, उसको क्या बोलते हैं हम, क्या बोलते हैं उसको? ड्राइव। क्या बोलते हैं उसको? ड्राइव, पहले शॉट को। उसके बाद इसने यहाँ से लेके एक यहाँ तक एक दूसरा शॉट मारा, तो इस वाले को क्या बोलते हैं? अप्रोच, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा उसके पास पहुँच गया है, ठीक है। अप्रोच शॉट बोलते हैं इसको, यहाँ से लेके यहाँ तक को अप्रोच शॉट मार दिया। लेकिन जो ये लास्ट में ये यहाँ से लेके जो यहाँ तक शॉट मारता है, इसको बोलते हैं क्या? Put shot, P U T T, put shot. आखिर में इसने पुट कर दिया एक होल के अंदर, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं हम लोग? Put shot. तो ये तीन तीन शॉट हो गए, पहला ड्राइव, दूसरा अप्रोच, तीसरा पुट, ठीक है। इसको मैं यहाँ से मिटा रहा हूँ और पीछे लिख रहा हूँ जाके, ठीक है। ये मैंने यहाँ पे आपके लिए एक स्लाइड बना दिया। देखो पहला हो गया ड्राइव शॉट, दूसरा हो गया अप्रोच शॉट, तीसरा जो लास्ट होता है जो ग्रीन वाले पे खेला जाता है उसको क्या बोलते हैं हम? पुट शॉट, ठीक है। तीन शॉट हैं, मैंने तीनों आपको बता दिए। अब चलते हैं देखो पहले वाले पे। यहाँ पे मेरे को एक दो चीज़ बतानी है दोबारा से। देखो क्या क्या चीज़ें हैं जो यहाँ पे मैंने छोड़ी है जानबूझ के। पहला तो टी बॉक्स आपको मैंने बता दिया, ये जो बॉक्स होता है जहाँ पे खड़ा होकर मारता है इसको टी बॉक्स बोलते हैं। जहाँ पे झंडा गड़ा हुआ होता है ना, यहाँ पे जो ग्रास होती है ना, यहाँ की जो ग्रास होती है, यहाँ पे जो ग्रीन वाली जो ग्रास होती है, यहाँ पे इस तरीके से जो ग्रास होती है यहाँ पे बहुत ज़्यादा फाइन होती है, इतनी फाइन होती है ना, तो इस वाले इसको क्या बोलते हैं? ग्रीन बोलते हैं। इस वाले इतने कोर्ट को जहाँ पे झंडा लगा हुआ होता है उसके थोड़े आसपास वाले एरिया को क्या बोलते हैं? ग्रीन, ग्रीन बोलते हैं, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं? टी बॉक्स। तो आपको ये आ गया कि जो ग्रीन है ये कौन से टर्म से रिलेटेड है, तो आपको क्या आंसर देना है? गोल्फ, टी बॉक्स गोल्फ। तो टी बॉक्स से सीधा कहाँ? ग्रीन के अंदर हमें बॉल डालनी होती है, ग्रीन के अंदर भी कहाँ पे? इस वाले छेद के अंदर, ठीक है। अब देखो अब क्या होता है, इसके बीच वाले एरिया को क्या कुछ ना कुछ तो बोलते होंगे, ऐसा तो है नहीं, इसके बीच में भी तो घास होती है ना, इस वाले एरिया में भी कुछ ना कुछ घास होती होगी इस वाले एरिया में, है ना। इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं फेयर वे। फेयर वे इसको या तो ये बोल सकते हो टी बॉक्स और ग्रीन के बीच में जो भी डायरेक्ट एरिया होता है इसको फेयर वे बोलते हैं, ठीक है। लेकिन कभी कभी क्या होता है गाइस, एक ग्रीन घास डार्क वाली लेता हूँ, यहाँ वाली जंगल वाली, है ना, यहाँ पे एक समझो जंगल है इसके साइड में, यहाँ पे पूरे में साइड में जंगल है। अब क्या हुआ, इस बंदे ने शॉट मारा, इस बंदे ने यहाँ से शॉट मारा और वो इस जंगल में जाके चला गया। एक सेकंड, इसको रेड कलर से करता हूँ। ये इसने शॉट मारा और ये चला गया जंगल के अंदर। तो यहाँ पे जो घास होती है वो बहुत बड़ी बड़ी घास होती है, तो इस वाले एरिया को क्या बोलते हैं? रफ एरिया। क्या बोलते हैं इसको? रफ एरिया, ठीक है।
ठीक है, देखो मैंने एक बार फिर से आपके लिए क्लियर एक इमेज बना दी है। देखो यहाँ पे हो गया फेयर एरिया, जो इसके बीच में होता है, इन दोनों के बीच में उसको फेयर एरिया बोलते हैं, फेयर फेयर वे है ना। और उसको जो ऊपर वाला होता है उसको मतलब जहाँ पे ज़्यादा घास होती है उसको बोलते हैं रफ एरिया। तो रफ एरिया से बॉल को यहाँ पे लेके आने में भी बहुत ज़्यादा डिफिकल्टीज होती हैं, ठीक है। अब जो छोटे मोटे टर्म्स हैं वो मैं अलग से बता देता हूँ। ये हो गया, ये हो गया। देखो यहाँ पे ना क्या क्या कर रखा है मैंने, इस तरीके से आपको सारे टर्म्स लिख के दे, दे रखे हैं, एक बार आप इनको पढ़ सकते हैं, ठीक है ना। एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, वही सेम वर्ड्स हैं, ठीक है, देख लें आप इनको एक बार, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेके पढ़ लें, या तो फिर डेफिनेशन याद करने की जरूरत नहीं है, एग्जाम में वो नहीं आता, बट आपको पता होना चाहिए कौन सा कौन से गेम से रिलेटेड है। देखो गाइस एक वर्ड रह गया, ये एल्बेट्रॉस, ये एल्बेट्रॉस यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। एल्बेट्रॉस, एल्बेट्रॉस कुछ नहीं है, डबल ईगल का दूसरा नाम है, डबल ईगल का दूसरा नाम है, जो यहाँ पे आपने ये लिखा था, कहाँ चला गया, ये रहा, ये रहा। तो डबल ईगल को क्या बुलाते हैं, इसका और यहाँ पे और डाल के एल्बेट्रॉस नोट डाउन कर लेना। गाइस फिर से बता रहा हूँ, eagle, double eagle, double eagle भी नाम है, ऐसी बात नहीं डबल ईगल नाम नहीं है, लेकिन इसको एक अलग वर्ड से आ जाता है एल्बेट्रॉस, है ना। बहुत अच्छा क्वेश्चन बन सकता है, अभी तक नहीं बना है कि एल्बेट्रॉस विच मतलब आ, कौन से गेम से रिलेटेड है, इस तरीके से क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है आपका। और ये सब हो गया, ठीक है, ये सब हो गया, ये सब हो गया। अब कुछ छोटे मोटे टर्म्स हैं वो बच गए हैं, उसको मैं पहले ये वाला कर करवा देते हैं। देखो टाइप ऑफ गोल्फ, जो इनकी वो होती है ना स्टिक जिससे ये लोग मारते हैं, वो भी काफ़ी सारी टाइप की होती हैं, तो इनको क्या बोलते हैं, क्लब बोलते हैं। क्या बोलते हैं, गोल्फ क्लब, ठीक है। अब देखो ये आयरन की हो सकती है, जो भी है वुड्स की, ये सब आपको याद करने की जरूरत नहीं है, बस ये याद रखना जो लास्ट में जिससे मारते हैं ना उसको क्या बोलते हैं, putter, P U double T E R, putter. कहाँ पे मारते हैं पुटर, देखो जब हम इसमें ग्रीन वाले एरिया में होते हैं, समझो यहाँ पे बंदा खड़ा हुआ है और ये यहाँ से यहाँ पे मारेगा तो एक एकदम फाइन शॉट चाहिए होता है, है ना, बहुत ही एकदम फाइन शॉट, तो वो किससे मारता है, पुटर से। किससे मारता है वो, पुटर से मारता है, ठीक है। तो ये आपको याद होना चाहिए। आयरन होती है, वुड की होती है, बहुत सारी होती हैं, आप मतलब कंपनी के नाम पे मत जाइए, बस आपको ये यूटिलिटी मतलब ये सब बस होती हैं, बस आप याद रखें एक पुटर होती है बस, ठीक है, इंपॉर्टेंट है पुटर वाली, ठीक है। आगे चलते हैं, जो लास्ट छो, छोटे मोटे बच गए उनको नाम बता देता हूँ मैं। देखो एक होता है duff, D U F F, duff. पहले आप ये वाली वीडियो देखो, उसके बाद बताता हूँ डफ क्या होता है।
ये सिंघानिया के बच्चे अच्छे तो होंगे नहीं।
तुझे कैसे पता?
इतनी देर से एक बॉल को खड्डे में तो डाल नहीं पा रहा ये।
तुम्हें क्या आसान लगता है?
ये तो सीरियस हो गया।
यह है क्लब, यह है बॉल, वो है होल। तूने ये कैसे किया?
पता लगते ही बताता हूँ।
देख ली, देखो डफ का मतलब कुछ नहीं होता, आ, मतलब एक bad shot, a bad shot, जो भी एक गंदा शॉट होता है उसको क्या बोलते हैं हम, डफ बोलते हैं, ठीक है। तो गाइज़ अगर आपने हमको telegram पे, Instagram पे फॉलो नहीं करा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ जाके आप फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पे आपको नोट्स, यहाँ पे भी आपको नोट्स और करंट अफेयर की डेली है ना, सब कुछ यहाँ पे आपको प्रोवाइड करा जाता है, तो आप यहाँ पे जाके फॉलो कर सकते हैं। और गाइज़ अभी DEFENCE SPECTRUM के ऐप के ऊपर फादर्स डे की सेल चल रही है, तो गाइज़ किसी को अगर एनरोल होना है तो वहाँ पे वर्ल्ड मैपिंग का कोर्स है, ठीक है, एक पॉलिटी, ये जो कोर्स है ये आपके सी ए पी एफ, CDS के लिए हैं पॉलिटी का, और वर्ल्ड मैपिंग इन डेप्थ हमने पूरा कवर करवाया है। इसके साथ साथ हम लोग हम लोगों ने इसमें कॉन्सेप्ट दिया है, माइंड मैप्स आपको माइंड मैप से पढ़ा रहे हैं, प्लस ट्रिक्स, ठीक है ना। तो ये तीनों चीज़ों से हम इसमें कवर अप कराया, हमने बहुत अच्छे से याद करवाया है। इसके साथ साथ वहाँ पे अभी AFCAT का आपको कोर्स दिखाई देगा, तो AFCAT का कोर्स चल रहा है, तो उसके अंदर आप एनरोल कर सकते हैं इस वाले कूपन कोड के साथ, तो आपको काफ़ी अच्छा खासा डिस्काउंट मिल जाएगा इस। तो इस मौके का फ़ायदा उठाएँ। और आज इसका लास्ट है, ठीक है, लास्ट डे है 21 तारीख, तो इसका फ़ायदा उठाएँ गाइस। धन्यवाद।